Find equation of right circular cone which passes through point 112 and has its axis at the line 6x equal to minus 3y equal to 4z and vertex at origin. तो बच्चों पिछले दो सम्स की तरह ही ये भी सम है। ओके, तो इसको कैसे हैंडल करना है देखो बच्चों, सबसे पहले स्टेप वन, आप क्या करो, एक कोन ड्रॉ कर देता हूं मैं आपके लिए। ये है हमारा कोन, इसका वर्टेक्स कहाँ पे है, ओरिजिन 0 0 0। अब इस कोन के ऊपर मुझे एक पॉइंट पता है, वो जो पॉइंट है let me call it as Q। उस पॉइंट को क्या बोलता हूं मैं, Q। Q के कोऑर्डिनेट्स क्या है, 1 1 2। ओके, अब इसकी जो एक्सिस है उस axis, that axis is nothing but a line. तो उस लाइन का इक्वेशन मेरे पास है, उस लाइन का इक्वेशन हमारे पास है। तो देखो उस लाइन का इक्वेशन कैसा है, मैं साइड में लिख के देता हूँ। ये जो लाइन है इसका इक्वेशन है six x equal to minus three y equal to four z. Six x equal to minus three y equal to four z. बच्चों सिक्स थ्री एंड 4 इनका एलसीएम क्या रहेगा, 12 रहेगा। सिक्स थ्री एंड 4 इनका एलसीएम क्या रहेगा, 12 रहेगा। कैसे देखो भाई, सबसे पहले 2 से करते हैं, 2 3 ज़ा 6, फिर इधर नहीं आएगा तो 1 एज इट इज, फिर 2 2 ज़ा 4। ओके, उसके बाद में ये 3 एज इट इज लेना पड़ेगा मुझे क्योंकि वो नहीं हो रहा है। फिर उसके बाद में 3 से करते हैं, 3 1 ज़ा 3 1 ज़ा, ये 2 एज इट इज। फिर 2 से करना पड़ेगा फिर से, 2 1 ज़ा, ये 1 1 1 एज इट इज। तो 2 इंटू 3 6, 6 2 ज़ा 12, 12 इज द एलसीएम। तो थ्रू आउट डिवाइड बाय 12 कर दो बच्चों, तो six x divided by 12 minus three y divided by 12 equal to four z divided by 12। Throughout divide by क्या किया मैंने, 12। तो ऐसा क्यों किया सर आपने, मुझे डीआरएस चाहिए थे इसलिए। तो डीआरएस कैसे फाइंड होंगे देखो बच्चों, बताओ। 6 डिवाइडेड बाय 12, ये x डिवाइडेड बाय 2 लिख सकते हैं इसको, इसको y डिवाइडेड बाय माइनस 4 लिख सकते हैं क्योंकि 3 1 ज़ा 3 4 ज़ा। फिर z डिवाइडेड बाय 3 लिख सकते हैं। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है बच्चों, डीआरएस क्या है, 2 माइनस 4 3, ये डीआरएस है एक्सिस के।
तो मैं लिख देता हूँ डीआरएस ऑफ एक्सिस क्या आएंगे, two minus four three. Okay, अब बच्चों आपके पास एक्सिस के डीआरएस है, उसके बाद में एक जनरेटर है वीक्यू, वीक्यू जो जनरेटर है आपके पास, वी के कोऑर्डिनेट है, क्यू के कोऑर्डिनेट है। ओके, आपके पास क्या नहीं है, सेमी वर्टिकल एंगल अल्फा नहीं है, तो सबसे पहले हमें फाइंड करना पड़ेगा सेमी वर्टिकल एंगल अल्फा। ठीक है, तो कैसे फाइंड करना है वो मैं लिख के देता हूँ। सबसे पहले मैं गिवन मार्क डाउन कर देता हूँ, जैसे कि हर स्टेप में मैं करता था। क्या क्या लिखता था बोलो बच्चों, गिवन क्या है बोलो। नंबर वन वर्टेक्स, वर्टेक्स क्या है बच्चों, जीरो जीरो जीरो। उसके बाद में DRS of axis, number two DRS of axis बोलो बच्चों, two minus four three. Third point में क्या लिखता था बच्चों बोलो, से, सेमी वर्टिकल एंगल, लेकिन यहाँ पे सेमी वर्टिकल एंगल नहीं दिया है, लेकिन अगर एग्जामिनर एक चीज नहीं देता तो दूसरी एक्स्ट्रा दे देता है। तो मेरे पास दूसरी एक्स्ट्रा चीज क्या है, one point on line, that is Q, it is one one two. One point on cone, one point on cone मेरे पास है, उसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, वन वन टू। तो इस तरह से मेरे पास बच्चों गिवन डेटा है जिसके हेल्प से मैं आगे बढ़ने वाला हूँ। अब उसके बाद में बच्चों देखो इतना हो गया। अब हम स्टेप टू करेंगे बच्चों। स्टेप टू, स्टेप टू में मैं क्या करूंगा बच्चों, to find alpha, to find alpha that is semi vertical angle, semi vertical angle alpha जो है उसको फाइंड करके आपको दिखाऊंगा। तो semi vertical angle alpha find out करना है तो मैं क्या करता हूं बच्चों, देखो ध्यान से सुनो, डीआरएस ऑफ वीक्यू पहले फाइंड कर देता हूं। डीआरएस ऑफ वीक्यू कैसे फाइंड करते हैं बच्चों बोलो, x two minus x one comma y two minus y one comma z two minus z one. तो x two minus x one कैसे करेंगे बोलो, one minus zero comma one minus zero comma two minus zero, what it is, DRS क्या है, वन वन टू। उसके बाद में बच्चों डीआरएस, डीआरएस ऑफ एक्सिस भी मेरे पास अवेलेबल है। एक्सिस के डीआरएस क्या है, two minus four three, two comma minus four comma three. बच्चों दो लाइंस एक दूसरे के साथ इंक्लाइंड है और मुझे अल्फा फाइंड करना है। इस लाइन के डीआरएस से मान लो ए वन B one C one, एक को A one B one C one, दूसरे के D R S A two B two C two. तो एंगल अल्फा हम फाइंड कर सकते हैं, मैंने फॉर्मूला लिखवा के दिया है। क्या है फॉर्मूला बोलो बच्चों, cos alpha is equal to बोलो A one A two plus B one B two plus C one C two upon under root of बोलो बच्चों A one square plus B one square plus C one square, इधर बोलो अंडर रूट में A two square plus B two square plus C two square, ऐसा है। तो हम कर देते हैं बच्चों, one into two, A one A two मतलब one into two plus one into minus four plus two into three, और नीचे क्या रहेगा बच्चों बोलो, अंडर रूट में one square, one square one ही लिखूं, फिर वन स्क्वायर वन ही लिखता हूँ, टू स्क्वायर 4 डायरेक्टली लिख देता हूँ। बोलो टू का स्क्वायर 4 माइनस 4 का स्क्वायर 16, बच्चों नेगेटिव टर्म का स्क्वायर पॉजिटिव रहता है, 3 का स्क्वायर 9, तो हमारे पास आंसर आ चुका है। बोलो वन इंटू टू टू है, one into minus four minus four है, तो टू माइनस 4 कितना हुआ माइनस टू, टू थ्री ज़ा सिक्स है, सिक्स माइनस टू कितना हुआ 4 हुआ, तो न्यूमरेटर में आएगा 4, न्यूमरेटर में आएगा 4 और डिनोमिनेटर में क्या आएगा 4 प्लस 1 प्लस 1 6, रूट सिक्स, और यहाँ पे क्या रहेगा sixteen plus four twenty, twenty plus nine root twenty nine. तो बच्चों यहाँ तक हमारा कॉस अल्फा अब आ गया। पिछले दो सम्स में क्या था, कॉस अल्फा की वैल्यू दी हुई थी या फिर अल्फा की वैल्यू दी हुई थी, तो निकालना आसान था। इसमें क्या है, एक एक्स्ट्रा पॉइंट दे दिया है, point Q on the line, तो वो वी क्यू के डीआरएस हम फाइंड कर सकते हैं, एक्सिस के डीआरएस एक्सिस के इक्वेशन से फाइंड कर सकते हैं, और उसके हेल्प से मैंने क्या किया, कॉस अल्फा फाइंड किया। तो ये एक छोटा सा डिफरेंस था, बाकी सब प्रोसीजर सेम, बाकी सब प्रोसीजर सेम। तो प्रोसीजर क्या है, step number 3, use standard procedure. Step 3, use standard procedure, standard procedure. तो प्रोसीजर क्या रहती है बच्चों, मैं आपको याद दिलाता हूं। Let P x comma y comma z be, let P x comma y comma z be any point on the cone, be any point on the cone. Cone पे मैं पॉइंट ले लेता हूं, उस पॉइंट का नाम दे देता हूं P।
X comma Y comma Z, आप कहीं भी ले सकते हो, ऊपर लो नीचे लो कहीं पे भी लो। तो P be any point x comma y comma z on the cone. अब डीआरएस ऑफ वीपी आ जाएंगे, वीपी के डीआरएस क्या आएंगे, x minus zero comma y minus zero comma z minus zero. तो हम देखते हैं, सो डीआरएस ऑफ वीपी क्या होगा बच्चों, x minus zero comma y minus zero comma z minus zero. तो it is x comma y comma z. इधर मैं इक्वालिटी नहीं लिखता हूँ, हाँ इक्वालिटी लिखा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन हर बार हम ऐसे लिखते हैं ना, ऐसे ही लिखता हूँ। X comma y comma z is DRS of VP. उसके बाद में डीआरएस ऑफ एक्सिस आपको पता है, डीआरएस ऑफ एक्सिस आपको पता है बच्चों, एक्सिस के डीआरएस क्या है चेक कर लेते हैं। एक्सिस के डीआरएस है टू माइनस 4 3, तो डीआरएस ऑफ एक्सिस लिखता हूं टू माइनस 4 3। बच्चों आपके पास डीआरएस ऑफ वीपी है, डीआरएस ऑफ एक्सिस है, तो वीपी और एक्सिस इनके डीआरएस हम पुट करेंगे, पुट इन किसमें, cos alpha is equal to, formula क्या है, A one A two plus B one B two plus C one C two, और अंडर रूट में बोलो बच्चों, under root of A one square plus B one square plus C one square, under root में बोलो A two square plus B two square plus C two square. इसमें अब क्या होगा बच्चों, कॉस अल्फा की वैल्यू हम जानते हैं। देखो बच्चों ये एक्सिस के साथ एंगल वीक्यू का जो है उसको हम सेमी वर्टिकल एंगल अल्फा कहते हैं, वही एंगल एक्सिस का वीपी के साथ है। ओके, सेमी वर्टिकल एंगल तो सेम रहेगा, तो कॉस अल्फा की वैल्यू हम कॉपी करेंगे 4 अपॉन रूट सिक्स रूट twenty nine, तो कॉस अल्फा की वैल्यू मैं पुट कर देता हूं 4 अपॉन रूट सिक्स रूट twenty nine, और यहाँ पे वैल्यूज डालते हैं ए वन इंटू ए टू, बोलो बच्चों एक्स इंटू टू या फिर टू इंटू एक्स, कुछ भी चलेगा, two into x plus Minus 4 into y, बोलो प्लस 3 इंटू जेड, और नीचे अंडर रूट में क्या रहेगा बच्चों, बोलो under root of 2 square 4 minus 4 का स्क्वायर 16, फिर 3 का स्क्वायर 9।
Minus four.
सीक्वेंस बदल दी तो भी चलेगा, मतलब ये पीछे लिखा और x square plus y square plus z square आगे लिखा, कोई प्रॉब्लम आएगा नहीं, मल्टीप्लीकेशन है। तो A two square plus B two square plus C two square, बोलो x square plus y square plus Z square.
तो बच्चों टू इंटू एक्स क्या रहेगा? Two x minus 4y plus three z, और नीचे डिनोमिनेटर में बोलो बच्चों 16 प्लस 4 20, 20 प्लस 9 रूट 29, और इधर क्या under root of x square plus y square plus z square, और यहाँ पे कौन है? 4 upon root six root 29। Now reason to smile, root 29 root 29 हट गया। अब अगला स्टेप आप जानते हो क्या करना पड़ता है, बोलो। Squaring both sides, squaring both sides क्या होगा बच्चों? 4 का स्क्वायर 16, 6 का स्क्वायर अंडर रूट 6 का स्क्वायर ओनली 6, और यहाँ पे कौन आएगा? Two x minus four y plus three z the whole bracket square. और डिनोमिनेटर में क्या होगा बच्चों? इसका अंडर रूट हट जाएगा और रहेगा x square plus y square plus z square. What we are going to do in the next step बच्चों, let's have a look. 2 3 ज़ा 6, 2 8 ज़ा 16. Now I'll multiply it over there. 8 into बोलो बच्चों x square plus y square plus z square, and moreover 3 will move to that side, thrice of 2x minus 4y plus 3z the whole square. तो बच्चों यहाँ पर आपको फॉर्मूला यूज करना है। कौन सा formula sir? A plus B plus C the whole square. What it is? A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A या फिर ए सी। ठीक है, तो चलो काम चालू कर देते हैं हम। यहाँ पे देखो बच्चों, ये फॉर्मूला मुझे यहाँ पे अप्लाई करना है, यहाँ पे। Now let's have a look. 8 into बोलो x square plus y square plus z square. Now it is thrice of, बोलो बच्चों पहले टू एक्स का स्क्वायर, टू एक्स का स्क्वायर क्या आएगा? Four x square minus four y का स्क्वायर, नेगेटिव टर्म का स्क्वायर तो पॉजिटिव ही रहता है, 4 का square 16 y square, three z square nine z square आएगा। फिर उसके बाद में बच्चों बताओ ट्वाइस ए बी मतलब क्या? Two into two x four x, four x into minus four y plus four x into minus four y, four into minus four minus sixteen, minus sixteen x y. Okay, after that two J B के बाद टू बी सी, मतलब twice of minus four y minus eight y, minus eight y into three z minus twenty four Y Z, सही है। उसके बाद में ट्वाइस सी ए मतलब थ्री जेड को टू एक्स के साथ एंड मोर ओवर टू से मल्टीप्लाई करना, two into three Z six Z, six Z into two x twelve x Z, बराबर है, तो प्लस ट्वेल्व एक्स जेड। तो इस तरह से ये आएगा। अगले इसमें आप क्या करोगे बच्चों, ध्यान से सुनो, eight into x square eight x square, three four ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व वो साइड जाएगा, या ट्वेल्व एक्स स्क्वायर इधर रहने दो, एट एक्स स्क्वायर वो साइड गया, twelve x square minus eight x square four x square, orally लिख दो। उसके बाद में बच्चों थ्री सिक्सटीन जा सिक्सटीन थ्री जा बोलो ना, forty eight, forty eight y square, eight y square वो साइड गया, forty eight y square minus eight y square, I get just forty y square. After that nine three जा Twenty seven z square, eight z square वो साइड गया, ट्वेंटी सेवन माइनस एट नाइनटीन ना, nineteen z square.
Ninety seven.
After that now remaining term will be written as it is, three into sixteen बोलो बच्चों फोर्टी एट, तो minus forty eight x y, three into twenty four it is seventy two, right, Seventy two, three into twenty four minus seventy two y z, three into twelve thirty six, तो थर्टी सिक्स एक्स जेड सही है, equal to zero.
Yes.
This is the required equation of cone, this is required equation of cone, required equation of cone. तो लेट मी चेक आंसर सही है क्या। Four x square plus forty y square plus nineteen z square, okay, minus forty eight x y minus seventy two y z plus thirty six x z equal to zero. लिख लीजिए, हो गया। The axis of a right circular cone whose vertex is origin makes equal angle with coordinate axis. बच्चों इस सेंटेंस का मीनिंग क्या रहता है मैं आपको समझा देता हूँ। Makes axis makes equal angle with coordinate axis. कोई भी लाइन अगर इक्वल एंगल्स बना रही है विद कोऑर्डिनेट एक्सिस तो उसके डीआरएस जो है, उस लाइन के डीआरएस जो है वो होंगे one comma one comma one. क्या होंगे? One comma one comma one. तो इसका मीनिंग, इस लाइन का मीनिंग है डीआरएस ऑफ एक्सिस क्या होंगे? One comma one comma one. And cone passes through line drawn from O with direction cosines proportional to one minus two two. बच्चों डायरेक्शन कोसाइंस किसको प्रोपोर्शनल होते हैं?
डायरेक्शन कोसाइंस किसको प्रोपोर्शनल होता है? डीआरएस को प्रोपोर्शनल होता है। Direction cosines are proportional to DRS. तो ये जो वैल्यू है बच्चों ये डीआरएस है, क्योंकि, क्योंकि DCS are proportional to, proportional to DRS, ये इसके कारण है, ठीक है। तो ये जो वन माइनस टू टू है वो जनरेटर के कोन के जन, एक जनरेटर के डीआरएस है। ओके, चलो अब मैं इसको ड्रॉ करके आपको सम, फिर से एक बार समझा देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे एक कोन है, तो कोन के बारे में मुझे क्या-क्या पता है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो उसका वर्टेक्स जो है वो ओरिजिन है। वर्टेक्स क्या है? Origin, zero comma zero comma zero. उसके बाद में कोन की जो एक्सिस है, कोन का जो एक्सिस है, cone's axis is equally inclined, makes equal angles with coordinate axis, मतलब वो इक्वली इंक्लाइंड है। तो डीआरएस ऑफ एक्सिस मुझे पता है, तो मैं ऐसे मार्क कर देता हूँ। डीआरएस ऑफ एक्सिस क्या है बच्चों? One comma one comma one. ऐसा क्यों? क्योंकि एक्सिस जो है इक्वली इंक्लाइंड है कोऑर्डिनेट सिस्टम को। कोई भी लाइन कोऑर्डिनेट सिस्टम को इक्वली इंक्लाइंड हो तो उसके डीआरएस क्या होंगे? One comma one comma one होंगे। उसके बाद में बच्चों नेक्स्ट स्टेप, हम्म, इतना हो गया। उसके बाद में क्या दिया है उसने? And cone passes through a line drawn from O. O यानी ओरिजिन, ओरिजिन से एक लाइन ड्रॉ की गई है, वहां से वो पास होगी लाइन, और उस लाइन के डायरेक्शन कोसाइंस दिए हैं। यानी ये जो लाइन हम लेते हैं ना हर बार, इसके डीआरएस दिए, DRS of generator line, line क्या दिए गए हैं बच्चों? वन माइनस टू टू, ऐसा दिया गया है। ओके, तो हम स्टार्ट कर देते हैं अपना काम। बोलो गिवन, गिवन में क्या क्या लिखूं? पॉइंट नंबर वन बोल दो। गिवन में पॉइंट नंबर वन वर्टेक्स दिया है, वर्टेक्स कितना है? Zero comma zero comma zero. Point number two क्या है?
DRS of axis, DRS of axis कितना है? One comma one comma one. ऐसा क्यों लिखा मैंने, रीजन नीचे मेंशन कर देता हूं। Equally inclined with coordinate axis, since equally inclined with coordinate axis. हमारा कोन का जो एक्सिस है वो कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ इक्वली इंक्लाइंड है, इसलिए उसके DRS one comma one comma one है। थर्ड पॉइंट क्या मेंशन किया है? सेमी वर्टिकल एंगल मेंशन किया है? नहीं, लेकिन मुझे डीआरएस ऑफ जनरेटर दे दिया है। DRS of generator of cone, of cone कितना है? DRS of generator of cone one comma minus two comma two given है। तो बच्चों हम काम चालू कर देते हैं अभी, ओके, देखते हैं कुछ हट गया क्या? नहीं ना, ओके। हाँ, तो सबसे पहले ये कौन था? ये स्टेप नंबर वन। हाँ, स्टेप टू हम क्या फाइंड करना पड़ेगा बच्चों? हमें semi vertical angle alpha find करना पड़ेगा। दो लाइंस है एक दूसरे के बीच में एंगल बना रहे, मान लो अल्फा, तो अल्फा फाइंड करने के लिए क्या फॉर्मूला है? कॉस अल्फा इक्वल टू वो फॉर्मूला, ठीक है। लेकिन उस, उसमें कंडीशन क्या होती है, मुझे दोनों लाइंस के क्या पता होना चाहिए? डीआरएस। चलो हम काम चालू करते हैं। To find alpha, step two, to find, बोलो बच्चों अल्फा। अल्फा मतलब सेमी वर्टिकल एंगल। हाँ, to find semi vertical angle पहला स्टेप क्या लिखूंगा मैं, बोलो? डीआरएस ऑफ एक्सिस क्या है? एक्सिस के डीआरएस वन वन वन। आपको चाहिए तो एक्सिस पहले लिखो, नहीं तो फिर जनरेटर पहले लिखो, कोई भी सीक्वेंस रहा तो भी आंसर सेम ही आता है। डीआरएस ऑफ जनरेटर, बोलो बच्चों, DRS of generator one minus two two. Okay, ये हो गया। अब क्या करेंगे बच्चों, बोलो कॉस अल्फा फॉर्मूला बोलो, A one A two plus B one B two plus C one C two divided by under root of A one square plus B one square plus C one square under root of A two square plus B two square plus C two square.
चलो हम वैल्यूज पुट कर देते हैं। ए वन की वैल्यू वन, ए टू की वैल्यू भी one, plus minus two into one plus two into one, सही है। उसके बाद में अंडर रूट में क्या लिखेंगे बच्चों, A one A two A three का स्क्वायर, दे वन का स्क्वायर वन, माइनस टू का स्क्वायर 4, टू का स्क्वायर 4, और यहाँ पे अंडर रूट में वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन, वन का स्क्वायर वन, सही है। इसके बाद में देखो बच्चों, one into one one, minus two into one minus two, two into one plus two, divided by four plus four eight, eight plus one root nine. Root nine ऐसे रहने दो, रूट नाइन आपको भले ही पता है 3 है, लेकिन उसको ऐसे रहने दो क्योंकि ये रूट नाइन बाद में हम डील करेंगे उसके साथ। One plus one two, two plus one three, सही है। चलो बच्चों माइनस टू प्लस टू क्या होगा, कैंसिल, तो यहाँ पे क्या आएगा कॉस अल्फा का value root nine into root three, सही है बच्चों। ओके, उसके बाद में क्या करेंगे, स्टेप 3 प्रोसीजर शुरू। प्रोसीजर क्या है हमारी, बोलो। Let P be any point X Y Z on generator of cone.
X Y
ये जनरेटर है बच्चों, इसको जनरेटर कहते हैं, आपको लिख के दिया मैंने। ये कौन है, एक्सिस है, अल्फा मतलब सेमी वर्टिकल एंगल। तो let P x comma y comma z be any point on the cone. तो मैं चालू कर देता हूँ स्टेप। लेट पी, इसको क्या बोलेंगे, स्टेप नंबर बोलो बच्चों 3। Let P x comma y comma z be any point on cone. उसके बाद में क्या करते हैं बच्चों बताओ। Let P x comma y comma z be any point on cone.
D R S
DRS of VP बोलो क्या रहेगा, वीपी जो है वी तो ओरिजिन है, तो x minus zero, y minus zero, z minus zero, x minus zero comma y minus zero comma z minus zero, तो x comma y comma z. फिर डीआरएस ऑफ एक्सिस, ऐसे जरूरी नहीं है बच्चों पहले डीआरएस ऑफ वीपी लिखो बाद में एक्सिस लिखो, एक्सिस ऊपर लिखो वीपी नीचे लिखो, सेम आंसर आता है, आंसर में कोई फर्क आएगा नहीं। डीआरएस ऑफ एक्सिस हम जानते हैं 1 1 1, क्योंकि वो इक्वली इंक्लाइंड है कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ, तो हो गया। तो इन सबको कहाँ पुट करना है, put in
cos
cos alpha is equal to बोलो A one A two plus B one B two plus C one C two upon under root of A one square plus B one square plus C one square under root of A two square plus B two square plus C two square.
C one A one square plus A two square plus
तो चलो बच्चों हम कर देते हैं। हाँ, वन इंटू एक्स plus one into y plus one into z upon under root of x square plus y square plus z square, x square plus y square plus z square. और यहाँ पे क्या रहेगा? A two B two C two, बोलो one square plus one square plus one square, सही है। चलो अब आंसर लिखते हैं बच्चों, one into x x, one into y y plus one into z z. ये वैल्यू लिखनी रह गई हमारी, ये कॉस अल्फा की वैल्यू क्या है? It is one upon root nine root three, one upon root nine root three. Now here one upon root nine root three, तो बच्चों मुझे बताओ वन इंटू एक्स एक्स है, one into y y है, वन इंटू जेड जेड है, नीचे क्या रहेगा बच्चों? अंडर रूट ऑफ बोलो x square plus y square plus z square, और यहाँ पे कौन है? रूट थ्री। अब हम आगे क्या करेंगे बच्चों बताओ? Root three root three cancel, आगे क्या लिखते हैं? Squaring on both side, squaring on both sides, squaring on both sides, what would I get? बोल दीजिए, वन एज it is, root nine का स्क्वायर नाइन, यहाँ पे x plus y plus z the whole square, और नीचे अंडर रूट हट जाएगा, अंडर रूट हट जाएगा, और क्या रहेगा? X square plus y square plus z square, सही है ना? What to do, देखो बच्चों ये वो साइड जाएगा, x square plus y square plus z square, और यहाँ पे नाइन ये साइड जाएगा, nine into x plus y plus z the whole square. और आप इसका एक्सपेंशन जानते हैं a plus b plus c the whole square से, तो ये क्या रहेगा बोलो? X square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. बच्चों ये साइकिल है, एक्स के बाद वाई, वाई के बाद जेड, जेड के बाद फिर से कौन? एक्स, साइकिल है। तो आंसर्स आ गए ना, आ गया answer. Nine into x square nine x square, ये एक्स स्क्वायर वो साइड जाएगा, nine x square minus x square I get eight x square, nine into y square nine y square, nine y square minus y square I get eight y square, nine into z square I get nine z square, nine z square minus z square I get eight z square.
Eight eight Y eight
Now nine to the eighteen x y plus nine to the eighteen y z, nine to the eighteen z x equal to 0. Now throughout, moreover, you can solve it like this: divide by 2 throughout, throughout divide by 2. फिर ये क्या हो जाएगा, 4x square plus 4y square plus 4z square plus 9xy plus 9yz plus 9zx equal to 0. Further simplification possible नहीं. This is equation of cone, required equ-, equation of cone, required equation of cone. Let me check it out. Yes, 4x square plus 4y square plus 4z square plus 9xy plus 9yz plus 9zx equal to 0. This is absolutely correct.